हेलो दोस्तों आप सभी का आपके अपने एजुकेशन चैनल एजुकेशन जीनियस में तही दिल से स्वागत है दोस्तों हमारा जो आज का टोपिक है जैसे कि अपने थमनेल में देखा वो है पैरा कमांडो दोस्तो आज हम इस वीडियो में पेरा कमांडो के बारे में काफी कुछ जाधा डिटेल में जानेंगे दोस्तो हम यहाँ पे जानेंगे कि पेरा कमांडो है क्या पेरा कमांडो की हिश्टरी क्या है पेरा कमांडो सेलेक्शन कैसे होता है दोस्तों पहरा कमांडो की ट्रेनिंग क्या है और पहरा कमांडो के दौरा कौन कौन की वैपन्स यूज कि जाते हैं और आप पहरा कमांडो कैसे बन सकते हो इस वीडियो में काफी ज़धा डिटैल में जानेंगे दोस्तो यदि आप भारत की Top 5 Special Forces के बारे में जानना चाते हो तो आप यहाँ वीडियो में आई बटन में मैंने लिंक दिया है आप उस पे क्लिक करें के भारत की Top 5 Special Forces के बारे में जान सकते हो दोस्तो बिनने टाइम को वेश्ट किये हुए वीडियो में आगे बढ़ते हैं यदि आप चैनल पर नहीं हो आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब एंड शेर एंड लाइक जुरूर करें दोस्तो तो चलिए दोस्तो वीडियो में आगे बढ़ते हैं सबसे पहले पैरा कमांडो पैरा कमांडो Special Forces also known as पैरा-SF इज एक गुरूप उप Special Forces Battalion दोस्तो यह एक गुरूप है Special Forces Battalion का ओफ दा पैरासूट रेजिमेंट इन इंडियन आर्मी में जो की पैरासूट रेजिमेंट इंडियन आर्मी में इस उनिट्स स्पेशलाइज इन वेरियस रोल्स इंकलूदिंग दोस्तो दोस्तो जो युनिट की जड़े हैं वो वर्ल्ड वर सेकिंड से हेरिटेज की गई है विद दा क्रियेशन ओफ दा 50th पैरासूट ब्रिगेड इन अक्टोबर 1941 यानि की दोस्तो जब 50th पैरासूट ब्रिगेड का 1941 में क्रियेशन हुआ था वहाँ से इसकी जड़े हेरिटेज की गई है अंडर दा ब्रिटिश इंडियन आर्मी ब्रिटिश इंडियन आर्मी के अंडर में जो 9 पैरासूट है दोस्तो उसको 1966 में रेज किया गया था और दोस्तो जो 9 पैरासूट कमांडो बटालियन अज दा 9 पैरासूट कमांडो बटालियन के तोर पर अज अपार्ट ओफ पैरासूट रेज्मेंट एंडियन आर्मी और दोस्तो जो 9 पैरासूट है वो इंडियन आरमी की जितनी भी 15 पैरासूट है उनमें सबसे ज़्यादा पुरानी है दोस्तो यह काफी ज़ाद ओप्रेशन्स में इन्वोल्ड रह चुकी हैं जैसे कि इंडो पाक वार ओफ 1971, ओप्रेशन ब्लू स्टार, ओप्रेशन पवन, ओप्रेशन केक्टस, कारगिल वार, ओप्रेशन जिंजर, 2015 काउंटर इंसर्जेंसी ओप्रेशन इन मयामार, 2016 पॉंप अब हम पैरा कमांडोज की हिस्ट्री के बने में चानते हैं कि यह पैरा कमांडोज उनिट बनी कैसे, तो पैरा सुट उनिट्स ओफ दे इंडिन आर्मी और अमंग दा ओल्डेश्ट एरबॉन उनिट्स इन दा वर्ल्ड, यानिकि दोस्तो जो पैरा सुट रेजिमेंट्स है इंडिन आर्मी की युनिट्स हैं, दोस्तो वो अमंग दा ओल्डेश्ट एरबॉन उनिट्स हैं वर्ल्ड में, दोस्तो दा 50 इंडिन परासुट ब्रिगेड वस फॉंट वन 27 अक्टूबर 1941, यानिकि दोस्तो जो 50 इंडिन परासुट ब्रिगेड थी, उसको कब बनाया गया 27 सक्कूबर 1941 को, comprising of the British 151st Parachute Battalion, the British Indian Army 152nd Indian Parachute Battalion and 153rd Gurkha Parachute Battalion, the Parachute Regiment was found from these and several other units in 1952, यानिकि दोस्तो जो परासुट रेजिमेंट थी, उसको in several units में से और काफी other units में से 1952 में बनाया गया था दोस्तो दूरिंग दा जम्मो कस्मेर ओपरेशन्स ओफ 1947-1948, इस बतालियन्स डिस्टिंग्विस्ट देंसेल्स विद गलोरी इन दा बैटल्स ओफ सेटाला, नोसेरा, जहांगर एंड पुंच एंड वर अवर्डिद रिस्पेक्टिव बैटल ओनर्स यानिकि दोस्तो जम्मो कस्मे जो ओपरेशन्स चल रहे थे 1947-1948 में, उस टाइम पे जो बतालियन्स दिस्टिंग्विस्ट किया था, और वहाप पे इनको अवर्डिड किया था, रिस्पेक्टिव बैटल ओनर्स भी मिले थे दोस्तो इन 1986, eight Pera became the 12th Battalion, यानिक दोस्तो, 1986 में जो eight Pera थी, वो बनी बार्मी Battalion, Machinized Infantry Regiment, while 21 Maratha Light Infantry converted to Pera, यानिकि दोस्तो जो 21 Maratha Light Infantry दियो, उसको Pera में convert कर दिया गया 1978 the first para as an experiment was converted to became the first special force unit of the Indian Army यानि कि दोस्तो 1978 में जो one para थी उसको एक experiment के तोर पर was convert कर दिया गया as a first special force unit of the Indian Army and was kept as the tactical reserve और उसको tactical reserve के according रखा गया दोस्तो on 15th January 1992 यानि कि दोस्तो 15 January 1902 को parachute regiment के training center along with records and PAOR and the para regiment mood to Bangalore यानि कि दोस्तो 15 January 1902 यानि कि दोस्तो पराशूट regiment के training center along with the records and PAOR इसके साथ में दोस्तो और जो para regiment उसको mood कर दिया गया बैंगदोर बैंगदोर मूग कर दिया गया and occupied the else-toile location of pioneer corps and training center दोस्तो वहाँ पे नहीं उन्हें occupy करी location of pioneer corps and training center की location को occupy किया गया दोस्तो 1995 show the formation of the 4th commando battalion यानि कि दोस्तो 1995 ने जो formation देखी 4th commando battalion की when 21 maratha light infantry was selected to convert special forces जब 21 maratha light infantry को select किया गया उसको special forces में convert करने के लिए and slotted for the eastern command और उसको eastern command के लिए slot किया गया with the changing scenario in the military operations military operations में जो scenario change हो रहे थे उनको देखते हुए the need for the more special forces units 2 यानि कि दोस्तो फिर need पड़ी ज्यादा special forces की तो जो unit 2 थी जैसे की 2 para begin the conversion process from parachute to special force 2 para को दोस्तो फिर converge किया गया process शुरुआ उसका parachute से special force का role लेने में फिर उसको follow किया गया दोस्तो 3 para के द्वारा and 4th para के द्वारा 2004 में and 2005 में and further 11th para SF in 2011 12th para के द्वारा दोस्तो 2013 में 13th para के द्वारा 2022 में and were raised from the within the strength of the regiment to augment the strength of the existing special forces battalions और दोस्तो जो 22 में 5th para, 6th para, 7th, 23rd and 29th para the airborne punch of the Indian Army was re-designated यानिक दोस्तो जो यह है इनको इंडियन Army की जो airborne punch है उनको re-designated किया गया and were given the specialist role with the dual tasking of the airborne और दोस्तो इनको specialist role दिया गया दो जिमेवारियों के साथ में tasking of airborne, airborne की task दिया गया दोस्तो as well as the special task giving a significant boost to the operations capability of Indian Army और दोस्तो special task दे गए जो Indian Army के जो operation capability है उसको significant boost देंगे दोस्तो अब दोस्तो selection, पहरा कमांडो selection की बात कर लेते हैं और आई दोस्तो इसको भी detail में जानते हैं जो All India Special Forces Operatives हैं दोस्तो वो volunteers होते हैं जितने भी All India Special Forces Operatives हैं वो volunteers हैं some enter the para regiments fresh from the recruitment दोस्तो कुछ enter करते हैं जो fresh होते हैं वो para में जो regiments होती हैं fresh recruit के दोरा उनको joining मिलती हैं while others transfer in from regular army units और दोस्तो जो regular army units हैं उनमें से भी transfer किया जाते है they are put through a probationary period and selection process of 3 months याने कि दोस्तो उनको एक probationary period के अंडर रखा जाता है और एक selection process होता है दोस्तो थ्री months का 90 days का special forces battalions का कौन कौन सी का एक दो तीम चार पांच छे साथ आठ नो दस ग्यारा बारा एक्किस तेईज और तीस पहरा एसफ दोस्तो इन्हें battalions का एक special जो होता है वो selection process होता है थ्री months का in order to be a para special forces operator all personals are first required to qualify the paratroopers यानि कि दोस्तो in order to be a para special forces operator यानि कि para special force operator बनने के लिए जो सभी personals होता है उनको required होता है कि वो पहले paratrooper के लिए qualify कर ले one selected the candidate may be choose to advance the SF selection which takes place in the twice in a year in the spring and autonomous run यानि कि दोस्तों जो साल में दो बर प्लेस करता है spring में और autonomous run में soldiers of the Indian army can volunteer for the course irrespective of rank यानि कि दोस्तों जो इंडियन आर्मी के soldiers होते हैं वो volunteer हैं वो कोई भी इसको पेरा commando को join कर सकता है irrespective of rank यानि कि दोस्तों उसमें rank कोई matter नहीं करती या तो कोई commissioned officer हो या कोई non-commissioned officer भी हो या कोई जवान हो दोस्तों वो भी para forces को join कर सकता है बिला किसी rank के depending on the battalion the probation period is for the three months which does not include additional time for the specialized skills यानि दोस्तों battalion के ओपर depend होता है जो probation probation period होता है दोस्तों three months का होता है जिसके अंदर additional time include नहीं होता specialized skills का अब दोस्तों there are 15 para SF battalions दोस्तों 15 15 SF battalions है जो soldiers selected होते हैं दोस्तों accordingly होते हैं जैसे कि example ले तो हम जो 10th para SF battalion है दोस्तों उसको हम desert scorpions के नाम से भी जानते हैं the probation period फिर दोस unit is three months दोस्तों इस unit के लिए जो probation period है वो तीन महीने का होता है and the probationers are selected accordingly for the desert warfare और दोस्तों जो provisioner select होते हैं वो desert warfare के according select होते हैं जो 9 para SF है दोस्तों वो specialized होती है mountain warfare में go through a six month course at the special forces training school in nahan दोस्तों जिसका 6 महिने का course होता है special forces training का school में nahan में जो nahan में है दोस्तों SFTS उसमें होता है उसका nahan में इमाचल परदेश में which is followed by further specialized section उसके बाद में दोस्तों एक further specialized selection भी होता है this concept of geographical specialization was eventually modified and each para दोस्तों जो यह geographical concept of specialization को इसको eventually modify किया गया और जो each para battalion able now trained दोस्तों operate in various trains and climatic conditions में over the provision all soldiers are spirit of the tribe of the ranks यानि कि दोस्तों जो provision period होता है उसके अंदर जो soldiers होते हैं जवान या जो officers होते हैं दोस्तों उनकी सभी की rank कटा दी जाती है उनको वाँपे सिरफ प्रोवेशनर और प्रोविस के नाम से ही जाना जाता है जो प्रोवेशनर होता है दोस्तों वह किसी भी time जब चाहे जब उसकी मर्जी course को वह है छोड़ सकता है दोस्तों उसके ओपर किसी भी तरह का कोई force नहीं होता उसकी अपनी इच्छ होती है दोस्तों जो completion होता है दोस्तों दे रेजिमेंटल बटालियन से उनको ड्रोन किया जाता है दोस्तों लिया जाता है जो every special forces operator होता है दोस्तों specialized होता है वेरियस skills में such as weapons handling, demolition, navigation, communication and medical पेरा-SF usually work in small teams of only six men दोस्तों जो पेरा-SF usually काम करती है वो small team होती है जैसके six men's की focusing on the strategic recognition and surveillance दोस्तों target designation and hostage rescue direct action और इन पे जासतों इनका काफी जादा focus होता है tasks are selected and trained accordingly दोस्तों इनको task दिया जाता है और इनको select किया जाता है और accordingly इनको train भी किया जाता है those who complete the provision period and are inducted into the pera undergo further selection दोस्तों जो जो provision period को complete कर लेते हैं फिर उनको आगे इंड़क्ट किया जाता है पेरा में और undergo होते हैं फिर वह आके जागे further selection and training के लिए but to end up जो bleeding batch कमाने के लिए दोस्तों जो batch of sacrifice भी होता है they how to further surviving being deployed in active operations in hostile zones यानिक दोस्तों उनको फिर further survive करना होता है कि जो उनको active operations में hostile zones में deploy कर दिया जाता है दोस्तों अब मैं आपको बताता हूं training जो दोस्तों training होती है special forces battalions में उनमें continuous process होता है in the special forces the members are imparted both basic and advanced training दोस्तों दोनों तरहेगी training दी जाती है they are taught specialized modes of infiltration and ex-filtration दोस्तों उनको infiltration और ex-filtration दोनों तरहेगी modes की training दी जाती है either by air combat free fall और combat diving दोस्तों यानिकी हवा की और समुंदर पानी की भी some trainees return to pts to undergo the free fall यानिक दोस्तों कुछ trainees जो जाते हो pts को में भी जाते हैं वहां पर उनका free fall course होते है जहां पर दोस्तों उनको at least 50 jumps लगानी होती है 50 jumps जो कि 33,500 feet की उच्चाइस है यानिक दोस्तों 10,200 meter की उच्चाइस है उनको at least 50 jumps लगानी होती है दोस्तों बहुत high altitude and low opening है low and high altitude high opening हो techniques इनको सिखाई जाती है the ability to use the HAHO method and specially designed manual variable parachutes होते हैं दोस्तों जिन को कोल्ड कहते हैं कि high altitude parachute penetration system AMX 310 to conduct stealth installations over the distance up to 50 km और 30 miles is also perfected दोस्तों यह एक specific distance होता है जहां पर दोस्तों जो parachute होते हैं उनको stealth installations होते हैं जो की 50 km के distance पे होता है अब दोस्तों जो commandos होते हैं फिर उनको आगे बाकी और जैसे naval diving school है वहां भी बेज़ा जाता है कोची के लिए combat diving training के लिए बेज़ा जाता है like other special forces does SF operators are trained for land, air and water दोस्तों जो SF operators होते हैं उनको तीनों चीज़ों के लिए train किया जाता है जुनियर लीडर्स commando training camp बेल गाओं में भी इसमें included है जो करनाटका और परवत गटक स्कूल है दोस्तों जो high altitude mountain warfare के लिए त्वांगरोन चरप्रदेश में वह भी इसमें included है दोस्तों the desert warfare school है दोस्तों राजस्थान में the high altitude warfare school है जो है दोस्तों सोना मर्ग कासमीन में और दोस्तों जो counter insurgency and jungle warfare school है दोस्तों वह विरेंग गटे मिजोरम में and the Indian special forces training school जो दोस्तों नान में है माचल परदेश में these schools are among the finest of their king kind and anywhere and routinely host students from other countries दोस्तों जो यह schools होते हैं बहुत ज्यादा finest होते हैं उनके nature में उनके kind में and दोस्तों जो routinely host करते रहते हैं और बाहर के students को भी यह other countries से दोस्तों बुलाते हैं अब दोस्तों small arms जो की परकमांडोस के दौरा use के जाते हैं मैं आपको इनके बारे में कुछ बताना चाहता हूँ जैसे कि दोस्तों pistols में जो होता है ब्रेटा 92F S semi-automatic pistol, ब्रेटा P into force storm semi-automatic pistol, pistol 9mm AI semi-automatic pistol, FN57 semi-automatic pistol, Glock semi-automatic pistol, IWI Jericho 941 semi-automatic pistol दोस्तों जो सम मशीन गन होती है जैसे कि BNT MP9N 9mm machine pistol hackler and coach MP5 sum machine gun, micro UGI 9mm sum machine gun दोस्तों assault rifle कौन कौन सी होती है M4 AI 5.56 carbine, IWI TAR21 TAW and 5.56 mm assault rifle, AK-47 SOP MOD 7.6239 mm assault rifle, FN SCARL HA assault rifle, SIG SOR 1617.62 mm battle rifle, IMI GALI SAR 5.56 mm assault rifle rifle दोस्तों अब दोस्तों जो sniper rifles होती है IWI GLEEL Sniper 7.62 mm semi-automatic sniper rifle, SACO TRG.338 labwa magnum sniper rifle, Barret M107 AI anti-material sniper rifle, Barretta Vitrix Scorpio TGT.338 labwa magnum sniper rifle machine gun दोस्तों IWI NEGV NAG7 light machine gun PKM general purpose machine gun MK48 light machine gun C90 CRRBM3 rocket propelled grenade RL rocket launcher दोस्तों जो candidates होते हैं उनको go through होना होता है physical or written examination के लिए दोस्तों जैसे कि अब पैरा कमांडों बनने के लिए क्या करना होता है दोस्तों मेलने क्या होता है कि जो direct recruitment होती है जो direct GD की बढ़ते होती है दोस्तों वहां से भी हम मतलब जो direct recruitment से भी पैरा कमांडों बना जा सकते हैं और दोस्तों जो army units के अंदर जो regular जवान्स होते हैं जो regular officers होते हैं दोस्तों उन से भी वह भी पैरा कमांडों बन सकते हैं और दोस्तों जो फिजिकल टेस्ट होता है जो फिजिकल प्रोग्राम होता है ये काफी जादा लंबा प्रोग्राम होता है और मैं नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको इसके बारे में भी बिल्कुल जुरूर बता हूँगा कि एक से 90 दिनों तक दोस्तों क्या-क्या होता है कौ कौन सी exercise होती है तो दोस्तो यह वीडियो देखने के लिए आप सभी का तैय दिल से धन्यवाद उमीद करता हूँ कि आप सभी को काफ़ अच्छे से समझ में आ गया होगा यदि दोस्तो आपको समझ नहीं आया तो आप एक बार वीडियो को जय भार्त और दोस्तो चैनल को सब्सक्राइब शेर एंड लाइक जलूर करें दोस्तो बेल आइकन दबाना बिल्कुल भी न भूलें थैंक्यू दोस्तो जय हिन जय भार्त